नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EXAM WARRIOR में। तो आज हम आपको बताने वाले हैं जो आज केस था 817 पोस्ट कोड के जेओए के लिए, उसमें क्या फैसला रहा। तो ये आप देख सकते हो कोर्ट की जो यहाँ पर pdf उन्होंने hp high court ने यहाँ पर एक pdf जारी की है जो कि ये केस का स्टेटस बता रही है जो पोस्ट कोड 817 पर हुआ था। तो यहाँ पर पूरा डाटा है इसका, ये 133 पेज की pdf है। तो जब आप अंत में जाओगे तो यहाँ पर आपको कंक्लूजन पता लगेगा। जैसे जब 131 यहाँ से आप पढ़ोगे, अब यहाँ देखोगे आप 33 पे लिखा है कि thus the HPSSC is directed to recast the merit list for JOA 556। तो ये रिकास्ट होगी। और यहाँ आप जब इसे ध्यान से पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं ये बात कही गई है कि जो पोस्टें हैं 556 की वो इंक्लूड नहीं होगी 817 में। जैसे आप देखोगे since the common R R N P rules stand amended by 2020 rules and the case of persistence confusion for the time being appear to have been removed as a necessary consequence, selection for JOA 817 shall take place in accordance with 2020 rules. However, the selection process shall not include the selection for post where were left over from advertised post of JOA 556, as they said post have already been directed to filled through selection process of JOA 556। तो इसका मतलब यहाँ पर आप जब इसे पढ़ोगे, जब आप इस पोस्ट, इस पूरी pdf को पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं इसमें यही कहा गया है कि जो अब joa it है 817 उसका प्रोसेस चलेगा, लेकिन जो 556 की पोस्ट उसमें इंक्लूड हुई थी वो इसमें अब विड्रॉ की जाएगी, वो यहाँ से अब काटी जाएगी। अकॉर्डिंग टू दिस pdf आप खुद पढ़ सकते हो। आपने देखो यहाँ से पढ़ना है, अब मेन आपका यहाँ से आएगा जहाँ से आपको पता लग रहा है। यहाँ से जब आप पढ़ोगे, देखो आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप वीडियो पॉज करके इसे पढ़ सकते हो। तो जब आप इसे पढ़ोगे ध्यान से तो आपको ये पता लगेगा यहाँ पर साफ-साफ कहा गया है कि जो 556 पोस्ट कोड की जो सीटें हैं वो 817 में इंक्लूड नहीं की जाएगी। तो ये कुछ अपडेट है आपकी जेओए पोस्ट के रिगार्डिंग। तो अब काफ़ी जल्द आपके टाइपिंग टेस्ट भी शुरू हो जाएंगे। तो जिसको विश्वास नहीं हो रहा, ये pdf है, आप देख सकते हो, ये high court ने ऑफिशियली pdf यहाँ पर डाउनलोड दी हुई है। तो अगर आपको ये पूरी pdf चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पर आपको पूरी pdf दे दूंगा। तो यहाँ पर पूरा कंक्लूजन यहाँ पर इन्होंने निकाल के रखा है, जो केस का स्टेटस है यहाँ पर इन्होंने ए टू जेड सब डिटेल इसमें दी हुई है, तो आप इसे यहाँ से देख सकते हो। और जिसको ये पूरी pdf चाहिए तो क्या करेगा, तो वो देखो सिंपल सा मुझे व्हाट्सएप कर ले, क्योंकि अब यहाँ लिंक नहीं होती, तो आपने सीधा इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप करना है, आपको पूरी pdf मैं दे दूंगा। अब यहाँ की pdf के अनुसार यही कहा गया है कि जो पोस्टें हैं वो आपकी विड्रॉ हो जाएगी। तो अब आप आगे देखते हैं क्या होता है। तो जुड़े रहिए आप EXAM WARRIOR, WARRIOR के साथ, ताकि ऐसे अपडेट आपको मिलते रहें।